जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हैशटैग बीके सिंह भारत में। दोस्तों शुरू करते हैं 12 नवंबर की Current affairs के सेशन को। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने डीआरडीओ भवन में एंटी सैटेलाइट मिसाइल के मॉडल का अनावरण किया है? रामनाथ कोविंद, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, निर्मला सीतारमन। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, हमारे वर्तमान के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने डीआरडीओ भवन में एंटी सैटेलाइट मिसाइल के मॉडल का अनावरण किया है। डीआरडीओ भवन में एंटी सैटेलाइट मिसाइल के मॉडल का अनावरण किया है तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म होगा defence research development organisation. DRDO की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में हुई है। डीआरडीओ के हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में डीआरडीओ के चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी। डीआरडीओ का मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, ये संस्कृत में है और इंग्लिश में मोटो है strength origin is in science. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएल 2020 का सीजन किसने जीता? Delhi Capitals, Mumbai Indians, Chennai Super Kings, Kings Eleven Punjab. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी मुंबई इंडियंस। हाल ही में मुंबई इंडियंस ने आईपीएल 2020 का सीजन जीत लिया है। मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को हराकर आईपीएल 2020 जीत लिया है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी मुंबई इंडियंस। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में टोक्यो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में एकमात्र भारतीय प्रविष्टि कौन सी है? पोमगल वंधल, नटखट, कारखानी सांचीवारी, लक्ष्मी बम। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी कारखानी सांचीवारी। कारखानी सांचीवारी ये एक मराठी फिल्म है, इसमें ज्वाइंट फैमिली की कहानी को दिखाई गई है। तो ये मराठी फिल्म कारखानी सांचीवारी को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में भारत की ओर से प्रविष्टि मिली है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एफएमसीजी ब्रांड प्रिया गोल्ड ने अपने ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? आलिया भट्ट, कियारा आडवाणी, विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी कियारा आडवाणी। हाल ही में कियारा आडवाणी को प्रिया गोल्ड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। प्रिया गोल्ड एक बिस्किट की कंपनी है, आपने कभी भी प्रिया गोल्ड कंपनी की बिस्किट जरूर ही खाई होगी। तो ये प्रिया गोल्ड बिस्किट की कंपनी है जिसने अपना ब्रांड एम्बेसडर कियारा आडवाणी को बनाया है। हाल ही में मिंत्रा ने भी कियारा आडवाणी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है।
पेटीएम फ़र्स्ट गेम का ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में सचिन तेंदुलकर को बनाया गया है और सीएट टायर्स का ब्रांड एम्बेसडर आमिर खान को बनाया गया है। साथ ही साथ वेदांतु एजुकेशन लर्निंग ऐप, जिसका भी हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर आमिर खान को बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Thavasamy Thavasamy life and skill through the lens of Ramayana नामक पुस्तक किसने लॉन्च की है? नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, एम वेंकैया नायडू, निर्मला सीतारमन। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, एम वेंकैया नायडू ने हाल ही में Thavasamy life and skill through the lens of Ramayana नाम की पुस्तक लॉन्च की है। एम वेंकैया नायडू हमारे वर्तमान के उपराष्ट्रपति हैं और इस पुस्तक के लेखक हैं रालाबांधी श्रीराम चक्रधर। अगला क्वेश्चन है, AIIMS Sirius innovation programme 3.0 NITI Aayog और किस देश की एक पहल है? अमेरिका, रूस, ऑस्ट्रेलिया, जापान। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, रूस। हाल ही में AIIMS Sirius innovation programme 3.0 NITI Aayog और रूस ने मिलकर इसकी शुरुआत की है। एम्स एम्स भारत की है। एम्स का फुल फॉर्म है अटल इनोवेशन मिशन। ये भारत की ओर से है और Sirius innovation mission, Sirius innovation mission ये रूस की ओर से है। तो ये शुरुआत नीति आयोग और रूस ने मिलकर की है। रूस की राजधानी है मास्को। रूस के करेंसी है रशियन रूबल। वर्तमान में रूस के राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन और वर्तमान में रूस के प्रधानमंत्री है मिखाइल मित्सुतीन। मिखाइल मित्सुतीन। भारत और रूस के बीच इंदिरा एक्सरसाइज होती है। माउंट एल्बरस माउंट एल्बरस यूरोप का सबसे ऊँचा पहाड़ है जो कि रूस में स्थित है। रूस में बैकाल झील है, उरल के पहाड़ है। हाल ही में जिरकॉन मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण रूस में ही किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे Tata literature life time achievement award से सम्मानित किया गया है? अनुपम खेर, दिलीप रथ, रस्किन बॉन्ड, अमिताभ बच्चन। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, रस्किन बॉन्ड। हाल ही में रस्किन बॉन्ड को Tata literature life time achievement award से सम्मानित किया गया है।
इसे पद्मश्री और पद्म भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। ये है रस्किन बॉन्ड। इसे पद्मश्री और पद्म भूषण सम्मान से नवाजा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश को 20 पूरी तरह प्रशिक्षित सैन्य घोड़े दिए हैं? श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी बांग्लादेश। हाल ही में भारत ने 20 पूरी तरह से प्रशिक्षित घोड़े, 10 माइन का पता लगाने वाले कुत्ते एवं बांग्लादेश की सेना को इसे हैंडल करने के लिए प्रशिक्षण भी दिया है। हाल ही में भारतीय सेना ने बांग्लादेश के सेना को 20 पूरी तरह से प्रशिक्षित घोड़े, 10 माइन का पता लगाने वाले कुत्ते एवं इन्हें हैंडल करने के लिए प्रशिक्षण दिया है। अगला क्वेश्चन है, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे बांग्लादेश को दिया गया है तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। बांग्लादेश की करेंसी है टाका। बांग्लादेश के वर्तमान के प्रेसिडेंट है शेख हसीना और वर्तमान में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री है अब्दुल्ला हामिद। संप्रति युद्धाभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच आयोजित किया जाता है, जिसे हाल ही में मेघालय में आयोजित किया गया था। बांग्लादेश में मुफ्त इंटरनेट सेवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। बांग्लादेश में डिजिटल हाट प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है एवं बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने स्वास्थ्य एवं मानसिक शांति को ट्रैक करने के लिए एक ऐप लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फॉरेस्ट फॉरेस्ट स्टाफ के लिए कोविड नाइन्टीन के खिलाफ बीमा कवर प्रदान करने वाला पूर्वोत्तर का पहला टाइगर रिजर्व कौन बना है? Dampa tiger reserve, Manas tiger reserve, Pakke tiger reserve, Kaziranga tiger reserve. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा पक्के टाइगर रिजर्व के फॉरेस्ट स्टाफ के लिए कोविड नाइन्टीन के खिलाफ बीमा कवर दिया गया है। इसके लिए एक लाख तक का बीमा फॉरेस्ट स्टाफ को दिया गया है। ये पक्के पागा पक्के टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। अरुणाचल प्रदेश में है पक्के टाइगर रिजर्व, जिसके कर्मचारी, जिसके फॉरेस्ट स्टाफ को कोविड नाइन्टीन के खिलाफ एक लाख तक की बीमा कवर दी गई है। तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री है पेमा खांडू। अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान के गवर्नर है brigadier B D Mishra. Arunachal Pradesh में मी बडी ऐप लॉन्च किया गया है। ये ऐप कोरोना से लड़ने के लिए लॉन्च किया गया है।
मैंने अभी आपको बताया अरुणाचल प्रदेश में है पक्के टाइगर रिजर्व। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश में एक और टाइगर रिजर्व, एक और नेशनल पार्क है, नामदफा नेशनल पार्क। पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। और अगर केवल हॉर्नबिल महोत्सव की बात हो तो हॉर्नबिल महोत्सव नागालैंड में मनाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश में हाल ही में दापोरिजो ब्रिज का निर्माण किया गया है। इसे बीआरओ ने बनाया है। बीआरओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में देश के राष्ट्रपति ने, किस देश के राष्ट्रपति ने महात्मा गांधी पर एक विशेष संकलन मुझले मुइले बुझेको गांधी जारी किया है? मुइले बुझेको गांधी। श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी नेपाल। हाल ही में नेपाल के राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने कविताओं का संग्रह मुइले बुझेको गांधी लॉन्च किया है। मुइले बुझेको गांधी नेपाली भाषा में है। इसका हिंदी में अर्थ होता है मैं जिस गांधी को जानता हूँ। इस पुस्तक को नेपाल के राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने जारी किया है। इसमें कविताओं का संग्रह है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने सुशासन के लिए मुख्यमंत्री पुरस्कार योजना शुरू की है? झारखंड, छत्तीसगढ़, मणिपुर, इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी मणिपुर। हाल ही में मणिपुर राज्य ने सुशासन के लिए मुख्यमंत्री पुरस्कार योजना शुरू की है। किस राज्य में कितना गुड गवर्नेंस है, इसके लिए मणिपुर ने मुख्यमंत्री पुरस्कार योजना को शुरू किया है। मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। मणिपुर के वर्तमान के मुख्यमंत्री है एन वीरेन सिंह। मणिपुर के वर्तमान के गवर्नर है नजमा हेपतुल्ला। मणिपुर में लाई हरोबा त्योहार मनाया जाता है। मणिपुर में खुडोल पहल की शुरुआत हुई है, जिसे संयुक्त राष्ट्र ने जिसकी तारीफ की है। मणिपुर में पौधे के लिए क्लिनिक खोला गया है। खोगजोम दिवस हर साल तेईस अप्रैल को मणिपुर में मनाया जाता है। मणिपुर में केबुल लैमजाओ नेशनल पार्क है। मणिपुर में लोकटक झील है। मणिपुर में संगाई महोत्सव मनाया जाता है एवं पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में शासन के मामला में मणिपुर राज्य प्रथम स्थान है। तो दोस्तों ये थे 12 नवंबर के Current affairs. मैं आपको बता दूं, मैं daily current affairs को लेकर आता हूं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। बेल आइकन को दबाने के बाद आप ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, आपको daily current affairs सबसे पहले मिल जाएंगे। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आए तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा।